स्वागत है सभी का। आज इस वीडियो में मैं आपको प्रोजेक्ट वर्क के बारे में बताऊंगा। ट्वेल्थ क्लास में जो प्रोजेक्ट वर्क रहता है उसके बारे में बताऊंगा। ये प्रोजेक्ट वर्क 20 मार्क्स का है और इस 20 मार्क्स के प्रोजेक्ट को बड़े ही अच्छे से किया जा सकता है और अच्छा स्कोर किया जा सकता है अगर आप जो भी स्टेप्स आपको बताए जा रहे हैं अगर आप उनको फॉलो करते हो तो। आगे बताने से पहले मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करना चाहता हूँ। मेरा नाम दीपक शर्मा है और मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप जो भी मैं बोल रहा हूँ, जो भी मैं स्टेप्स बता रहा हूँ, अगर इन चीज़ों को आप फॉलो करोगे तो आप अब प्रोजेक्ट में अच्छे मार्क्स ला सकते हो और अपने एग्जामिनर और टीचर जो आपके गाइड रहेंगे उनको भी इम्प्रेस कर सकते हो, तो आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अभी ये समझने वाली बात है कि आपको प्रोजेक्ट वर्क ट्वेल्थ क्लास में क्यों है, जहां आपके सिलेबस में इसको इनकॉर्पोरेट क्यों किया गया है। तो प्रोजेक्ट वर्क जो है इससे आपको, आप जो आपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा हुआ है उन कॉन्सेप्ट्स को आप प्रैक्टिकल में किस तरह से लाना है वो आप बता सकते हो। तो ये एक आपको मौका देता है रिसर्च वर्क करने का, आपको आप जो रियल वर्ल्ड में देख रहे हैं उसको प्रैक्टिस करने का, और उसको आप अपनी रिसर्च वर्क करके प्रोजेक्ट में उस उस टॉपिक को लेके आप बता सकते हो कि आपने किस तरह से ये प्रॉब्लम है तो आपने किस तरह से उसको सोल्यूशन दिया है। अल्टीमेटली आपको उसकी फाइंडिंग्स भी बतानी होती हैं लास्ट में कि आपने ये स्टडी की, क्यों लिया ये टॉपिक आपने और क्यों आप, और आपके जो रिजल्ट्स रहे हैं वो क्या हैं। तो इस तरह से आपको एक मौका मिलता है कि आप रिसर्च वर्क करें और उन चीज़ों को जो आपने सिर्फ सुनी है, देखते हैं, उनको प्रैक्टिस में भी करें आप लोग। तो इससे आपकी एक तो कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन स्किल्स जो होंगे वो डेवलप होंगे और आप चीज़ों को लॉजिकली प्रेजेंट कर सकते हो। जो भी आपनी फाइंडिंग्स निकाली वो आप प्रेजेंट कर सकते हो कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंट के साथ। तो अब ये है डूज एंड डोंट्स। अब आपको आ, क्या करना चाहिए प्रोजेक्ट में और क्या नहीं करना है। नहीं करना है मतलब कि आपका प्रोजेक्ट वर्क जो है वो कम नहीं होना चाहिए, बहुत कम नहीं होना चाहिए, मतलब कि आपके पेजेस बड़े कम नहीं होने चाहिए, बहुत ज़्यादा भी नहीं होने चाहिए। बात सिर्फ पेजेस की नहीं है, क्वालिटी का वर्क भी होना चाहिए, लेकिन वर्ड लिमिट को भी आपको फॉलो करना है। तो मतलब कहने का ये है कि आपका जो प्रोजेक्ट वर्क है वो थर्टी फाइव हंड्रेड से फोर थाउजेंड वर्ड्स के बीच ही होना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि जो आपका जो प्रोजेक्ट वर्क है उसमें डायग्राम्स भी होने चाहिए, चार्ट्स भी होने चाहिए, पाई चार्ट्स होने चाहिए या बार डायग्राम, फ्रीक्वेंसी कर्व्स, मतलब ये सारी चीज़ें जो कि आपके प्रोजेक्ट वर्क को एक अच्छा बनाती हैं। तो दूसरी थिंग एक और ये है कि आपको जो आपका प्रोजेक्ट वर्क होगा वो हैंड रिटन होगा, मतलब आपको प्रिंटेड मटेरियल, प्रिंटेड पेजेस नहीं यूज़ करने हैं, आपको हाथ से लिखना है प्रोजेक्ट वर्क। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आप जो प्रोजेक्ट वर्क कर रहे हो वो कॉपी पेस्ट नहीं होना चाहिए। मतलब आपने इंटरनेट में देखा, कहीं बुक में देखा तो वैसा ही उतार के, या न्यूज़पेपर में देखा तो वैसा ही उतार के अगर आप लिख रहे हो, वो कॉपी पेस्ट प्रोजेक्ट वर्क में नहीं होता, क्योंकि ये आपका एक ओरिजिनल वर्क होता है और इसमें इसमें आपको प्रोजेक्ट वर्क में आपको बताना होता है कि आपने क्या किया है, आपने खुद से क्या किया है। उसमें बताई हुई ऑलरेडी चीज़ों को आपको नहीं बताना है, आपने कुछ नया करके बताना होता है प्रोजेक्ट में। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको प्रोजेक्ट में ये ध्यान रखना है। तो जिसकी अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखोगे तो निश्चित ही आप प्रोजेक्ट वर्क को अच्छे ही सफलतापूर्वक पूरा करेंगे और आपका प्रोजेक्ट वर्क भी इम्प्रेसिव होगा। तो आगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ स्टेप्स जो कि बहुत ज़रूरी हैं आपका अगर प्रोजेक्ट वर्क अच्छा, आप प्रोजेक्ट वर्क अगर अच्छा करना चाहते हो और अच्छा स्कोर करना है अगर आपको, तो उसके लिए स्टेप्स, पहला स्टेप आता है कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ द प्रॉब्लम. मतलब सबसे पहले तो आपको प्रॉब्लम होनी चाहिए कि आप किस चीज़ पर स्टडी करने जा रहे हो, आपका प्रोजेक्ट वर्क किसके बारे में है। तो प्रोजेक्ट वर्क में टॉपिक सिलेक्शन एक बहुत बड़ा और एक मेजर डिसीज़न होता है। आपने टॉपिक सेलेक्ट कर लिया तो उसके बाद आपको, उसके बाद आपको परेशानी थोड़ी कम होगी। आपने उसकी लिमिट्स को इसका मतलब सेट कर लिया है कि आपको कौन सा एरिया स्टडी करना है, तो वो पार्टिकुलर लिमिट सेट करना भी बहुत ज़रूरी होता है किसी भी प्रोजेक्ट वर्क में। आप बहुत ज़्यादा एरिया नहीं ले सकते, उससे आपकी स्टडी जो है वो ख़राब हो जाएगी और आप भी किसी पर्टिकुलर किसी डिसीज़न पे नहीं पहुंचोगे, अल्टीमेटली कोई कंक्लूजन नहीं निकलेगा। तो आप प्रोजेक्ट वर्क इसीलिए कर रहे हो क्योंकि आपने कोई प्रॉब्लम चुनी है और आप उस प्रॉब्लम के बारे में बताना चाहते हो, तो कुछ फाइंडिंग्स निकाल के दिखाना चाहते हो जो कि ऐसे आम तौर पर लोगों को नहीं पता होती हैं। तो पहला सबसे पहला टॉपिक जो स्टेप है वो है identification of the problem. Identification of the problem का मतलब है कि टॉपिक को चूज़ करना। अगर आपने टॉपिक को चूज़ कर लिया तो आपका मेन काम जो है हो गया है। उसके बाद जब आपने टॉपिक को चूज़ कर लिया तो उसके बाद आपको अपना टारगेट ग्रुप को, जहाँ पर्सन जिनको आप स्टडी करने, करने वाले हो उनको चुनना है। मतलब ये आपको देखना है कि आपने एरिया कौन सा लेना है, कौन सी जगह आप लेंगे, कहाँ आप स्टडी करने जाएंगे, आप क्या स्टडी करने वाले हो, कौन से क्वेश्चन उनको पूछने वाले हो। आपने अपने टारगेट ग्रुप को पहचानना है, अपने टारगेट ग्रुप को आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। तो ये आपका दूसरा स्टेप होगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आप देखेंगे आपको कितना बड़ा सैंपल लेना है, कितने लोगों को आपको स्टडी करना है। तो ये हो गया दूसरा स्टेप। तो थर्ड स्टेप है, जब आपने टारगेट ग्रुप को चूज़ कर लिया, थर्ड स्टेप है क्वेश्चनियर बनाना। तो क्वेश्चनियर बनाना मतलब कि आपको एक सेट ऑफ क्वेश्चंस बनाएंगे। क्वेश्चन में एक सीरीज़ फॉलो होती है, सबसे पहले कौन सा पूछना है क्वेश्चन और दूसरे बार, बार कौन सा पूछना है, तीसरा कौन सा पूछना है, इस तरह से एक फ्लो क्वेश्चंस का होना चाहिए, जिससे कि जिससे आप क्वेश्चन पूछ रहे हो वो भी डिस्टर्ब ना, वो डिस्टर्ब मतलब कि वो आ, उसको बोरिंग ना लगे क्वेश्चन पूछना आपका। तो एक क्वेश्चन का फ्लो भी रहना चाहिए, कौन सा क्वेश्चन पहले पूछना, कौन सा बाद में पूछना है। तो क्वेश्चनियर बनाना भी एक बहुत बड़ा टास्क होता है प्रोजेक्ट में। अगर आपने क्वेश्चनियर बना लिया मतलब ये माना जाता है कि आपकी आधी स्टडी हो गई, क्योंकि अगर आपको पता है कि आपको क्वेश्चंस कौन से पूछने हैं अपने रिस्पोंडेंट से, तो आपकी जो है काफ़ी काम हो चुका होता है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन जब बना लेते हैं तो उसके बाद अगला स्टेप आता है कलेक्शन ऑफ डाटा। मतलब आपको फील्ड में जाना है और डाटा कलेक्ट करना है। तो फील्ड में जाकर आपको डाटा कलेक्ट करना है मतलब कि आपको क्वेश्चनर लेकर जाना है और लोगों को जो आपके सब्जेक्ट्स हैं, जिनको जो टारगेट ग्रुप आपने चूज़ किया है, जिन लोगों से आप क्वेश्चंस पूछना चाहते हो, उनको आप उन, उन्हें आपको क्वेश्चंस पूछने हैं। तो आपके पास ये स्किल होना चाहिए कि क्वेश्चन किस तरह से पूछने हैं, ताकि जो जिसको जो क्वेश्चन बता रहा है उसका भी मन करे कि वो आपको आंसर दे। तो आपको वो जो एथिक्स जहाँ फॉलो करने हैं वो आपको ज़रूर करने हैं। तो किस तरह से अपने रिस्पोंडेंट्स को कंफर्टेबल करना है और किस तरह से आप क्वेश्चन पूछोगे ये आपको आना चाहिए। तो ये आपको क्वेश्चन जो है फिल करवाने होते हैं रिस्पोंडेंट से, जिसको आप, जिससे आप क्वेश्चंस पूछ रहे हो। तो जब आपने क्वेश्चंस पूछ रहे हो, क्वेश्चंस आप फिल कर रहे हो, साथ साथ में ही आप क्वेश्चंस के आंसर फिल कर रहे होते हो। तो इस तरह से आप डाटा कलेक्ट करते हो। ये आपका आ गया थर्ड स्टेप। उसके बाद आपको जब आपने डाटा कलेक्ट कर लिया, डाटा कलेक्शन हो गया, तो उसके बाद आपको प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा पे जाना है। प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा का मतलब है कि आपको जो डाटा है उसको मीनिंगफुली प्रेजेंट करना है। वो टेबल्स बनाते हैं आप उसमें, और बार चार्ट्स बनाते हैं, फ्रीक्वेंसी कर्व्स बनाते हैं, पाई डायग्राम्स वगैरह बनाते हैं। इस तरह से बहुत सारे वे ऑफ प्रेजेंटेशन है जिनको आप यूज़ करके बता सकते हो, अपने डाटा को मीनिंगफुली प्रेजेंट कर सकते हो। तो ये इस प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है एनालिसिस ऑफ डाटा। मतलब कि जो आपने डाटा के टेबल्स बना लिए हैं, चार्ट्स बना लिए हैं, अब बात आती है उनको इंटरप्रेट एनालिसिस करने की, सॉरी एनालिसिस करने की। एनालिसिस करने का ये मतलब है कि जो भी आपके टेबल्स, डायग्राम्स या जो भी आपने फिगर्स वगैरह बनाई हैं, तो उनको अब एनालिसिस करना है। एनालिसिस करने का मतलब है कि आपको टेबल्स को एक्सप्लेन करके बताना है और बहुत सारे टूल्स, स्टैटिस्टिकल टूल्स होते हैं, उनका यूज़ करके बताना है कि वेदर जो चेंज है जहाँ जो आप बताना चाहते हैं वो सिग्निफिकेंट है कि नहीं। फॉर एग्जांपल, जैसे आपने क्लास इलेवेंथ में बहुत सारे मेजर्स पढ़े हैं, measures of central tendency, measures of dispersion. Central tendency में जैसे मीन मीडियन मोड आता है, डिस्पर्सन में जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन आता है, मी, मीन डेविएशन आता है। तो इस तरह से इन टूल्स को आप यूज़ कर सकते हो। कोरिलेशन भी आप लोगों ने पढ़ा है, इंडेक्स नंबर पढ़े हैं, तो उन सभी का यूज़ करके आप लोग अपनी जो डाटा है उसका एनालिसिस कर सकते हो और किसी निष्कर्ष पे पहुंच सकते हो। लास्ट एंड फाइनल स्टेप जो है वो है इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा और conclusion. Interpretation inter sorry interpretation जो डाटा की है वो बहुत ही केयरफुली होनी चाहिए, क्योंकि फाइनली आप जो बता रहे हो, आपकी पूरी स्टडी हो चुकी है, आप डाटा का एनालिसिस कर चुके हैं और फाइनली आप उसको इंटरप्रेट कर रहे हो। मतलब आपके जो आपने जो इंटरप्रेट किया है वो आपकी स्टडी की ऑब्जेक्टिव्स के अकॉर्डिंग होना चाहिए। जैसे आपने पहला अगर ऑब्जेक्टिव लिया है कोई, मे बी आपने फॉर एग्जांपल किसी पर्टिकुलर स्कीम का एम्प्लॉयमेंट पे असर देखा है, फॉर एग्जांपल नरेगा की हेल्प से लोगों की एम्प्लॉयमेंट बढ़ी है। तो आपने ये ऑब्जेक्टिव लिया है अगर, तो वो पहले ऑब्जेक्टिव की ही इंटरप्रिटेशन दोगे आप लोग, उसके बाद दूसरे ऑब्जेक्टिव पे आओगे। इस तरह से डिपेंड करता है कि आपने ऑब्जेक्टिव कितने लिए हैं। तो आपकी स्टडी के अकॉर्डिंग ऑब्जेक्टिव तीन, चार, एक या दो इतने भी हो सकते हैं। तो जितने ज़्यादा ऑब्जेक्टिव होंगे स्टडी उतनी ही वास्ट होती जाती है। तो मेनली आपकी स्टडी जो है ऑब्जेक्टिव से बेस करती है और ऑब्जेक्टिव्स के अकॉर्डिंग ही आपको डाटा को इंटरप्रेट सॉरी आपने इंटरप्रिटेशन अपनी देनी है स्टडी की। तो फाइनली आता है कंक्लूजन। जो आपने जो भी स्टडी की है उसको आपने कंक्लूड करना है। कंक्लूजन आपका सभी जो फाइंडिंग्स हैं उसके ऊपर ही बेस्ड होता है और आपकी स्टडी की पूरी स्टडी की जो निष्कर्ष होता है उसको बताता है। तो इस तरह से ये स्टेप्स होते हैं जो आपके प्रोजेक्ट वर्क को कंप्लीट करने के लिए ये सारे स्टेप्स जो हैं इनको फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस तरह से फिर उसके बाद आप लोग बता सकते हो कि जो प्रोजेक्ट वर्क है उसके बाद उसकी प्रोजेक्ट वर्क में आप सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखते हो। इंट्रोडक्शन के बाद आप रिसर्च मेथडोलॉजी लिखते हो कि आपने किस तरह से टारगेट ग्रुप चूज़ किए, कितने लोगों को चूज़ किया है, कौन सा एरिया था वो बताते हो, वो रिसर्च मेथडोलॉजी होती है। उसके बाद आप रिजल्ट्स एंड डिस्कशन पे आ जाते हो। यहाँ पे आप लोग बताते हो कि आपके ये टेबल हैं, टेबल्स के टेबल्स के नीचे उनकी एक्सप्लेनेशन रहती है और साथ में अगर आपने टूल्स जैसे मैंने आपको बताया mean, median, mode, standard deviation, correlation index number कुछ भी यूज़ किया है अगर, तो वो भी आप साथ साथ में बताते हो। फिर आपके फाइंडिंग, सजेशंस और कंक्लूजन आता है। इस तरह से आपकी जो है स्टडी वो कंप्लीट हो जाती है। लास्ट में आपको रेफरेंसेस भी लिखने होते हैं। रेफरेंसेस मतलब कि जहाँ रेफरेंसेस लिख सकते हो, जहाँ बिब्लियोग्राफी लिखते लिख सकते हो। तो रेफरेंसेस लिखने का मतलब होता है कि एग्जैक्टली जिन लोगों के बारे में आपने पढ़ा है उन्हीं को आपने साइट किया हुआ है। बिब्लियोग्राफी का मतलब होता है कि आपने बहुत सारे लोगों की स्टडीज़ को पढ़ा भी है लेकिन उनको आपने रेफ़र नहीं किया हुआ है, लेकिन आपने उनको बिब्लियोग्राफी में सभी का नाम लिखा हुआ है। नहीं तो हम जनरली रेफरेंसेस में नाम भी साथ लिखते हैं किस साल में किसने कौन सी स्टडी दी। तो रेफरेंसेस भी इंपॉर्टेंट पार्ट है रिसर्च वर्क इसका प्रोजेक्ट वर्क का। तो फाइनली आपको रेफरेंस भी देने हैं, बिब्लियोग्राफी लिखनी है आपने कौन कौन से सोर्सेज से क्या क्या लिया हुआ है। तो इस तरह से आपका जो प्रोजेक्ट वर्क है वो प्राइमरी स्टडी भी हो सकता है, सेकेंडरी स्टडी भी होता हो सकता है। प्राइमरी स्टडी के बारे में आपने पढ़ा हुआ है क्लास इलेवेंथ में, प्राइमरी स्टडी क्या होती है और सेकेंडरी स्टडी क्या होती है। तो थोड़ा सा मैं बता दूं, प्राइमरी स्टडी होती है जब आप फील्ड में जाके खुद डाटा कलेक्ट करते हो। ये फर्स्ट हैंड डाटा होता है जिसमें आप जो रिस्पोंडेंट हैं साम, आमने सामने बैठ के जो है वो क्वेश्चंस पूछते हो और डाटा कलेक्ट करते हो। सेकेंडरी सोर्सेज ऑफ डाटा में होता है कि आप रिपोर्ट से, जहाँ न्यूज़पेपर से, जहाँ बुक्स से, इंटरनेट से, जर्नल से, इन सभी सोर्सेज का यूज़ करके इन्फॉर्मेशन लेते हो, या कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड्स भी हो सकते हैं, वो सेकेंडरी डाटा है, मतलब ऑलरेडी अवेलेबल डाटा है और आप उस डाटा को यूज़ करके अपनी स्टडी में बता रहे हो। तो इस तरह से प्राइमरी और सेकेंडरी स्टडी रहती है, आपको स्टेप्स फॉलो करनी है और किस तरह से आपको प्रोजेक्ट वर्क कंप्लीट करना है ये मैंने आप सभी को बताया है। तो निश्चित ही अगर इन सभी स्टेप्स को आप फॉलो करते हो तो आपका प्रोजेक्ट वर्क काफ़ी अच्छा और इम्प्रेसिव हो सकता है और रियली में आप कुछ सीखते भी हो। तो इस तरह से आपका एक पोटेंशियल भी डेवलप होता है कि आपको कोई भी अगर प्रोजेक्ट वर्क करना है, कोई भी स्टडी करनी है फ्यूचर में भी, तो वो सही सेम ही स्टेप्स होंगे जैसे आपने इधर देखा है, इस स्टेप्स में इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी और इसको लाइक और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। अगर आपको वीडियो देखनी है सिलेबस के कंसर्निंग तो वो भी वीडियो बनी है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी, उसके बारे में बता देता हूँ। Thank you for watching. नमस्कार।